जय माता दी दोस्तों, आज नवरात्रि का चौथा दिन है। नवरात्रि के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा का विधान है। आइए जानते हैं माँ कुष्मांडा देवी के बारे में। माँ कुष्मांडा देवी ने इस सृष्टि की रचना की थी। अगर इनके स्वरूप की बात करें तो माँ कुष्मांडा देवी की सवारी सिंह है और इनकी 8 भुजाएं हैं। 8 भुजाओं की वजह से माँ कुष्मांडा को अष्ट भुजाओं वाली देवी भी कहा जाता है। अपनी इन अष्ट भुजाओं में माँ कुष्मांडा बाण, चक्र, गदा, अमृत कलश, कमंडल, कमल और एक जपमाला धारण किए हुए। maa Kushmanda का यह स्वरूप व्यक्ति को हर प्रकार के रोग, कष्ट, विघ्न, बाधाओं से मुक्त कराता है। व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति कराता है। maa Kushmanda की आराधना इंसान को उनके जीवन में सबसे बहुमूल्य उपहार देती है, निरोगी काया। एक ऐसा काया जो रोगों से मुक्त है, रोगों से छुटकारा है। आइए जानते हैं maa Kushmanda की पूजा कैसे करें। maa Kushmanda की पूजा में लाल रंग का बहुत ही महत्व है। maa Kushmanda को लाल रंग के फूल जैसे गुड़हल, गुलाब अर्पित करें। साथ ही साथ maa Kushmanda को सिंदूर, धूप, दीप, नैवेद्य चढ़ाएं। maa Kushmanda की पूजा में इलायची भी बहुत आवश्यक है और maa Kushmanda को आप इलायची भी चढ़ा सकते हैं। आइए जानते हैं maa Kushmanda के भोग के बारे में। आखिर हम maa Kushmanda को किन वस्तुओं का भोग लगाएं जिससे व्यक्ति के जीवन में maa Kushmanda का आशीर्वाद फलित हो। maa Kushmanda इस सृष्टि की रचयिता देवी है, तो इस सृष्टि के स्वरूप में उन्हें कुम्हड़े या समूचे पेठे का प्रसाद चढ़ाना चाहिए। कुम्हड़े इस संसार को रिप्रेजेंट कर रहा है, इस संसार का एक द्योतक है, उस स्वरूप में हमें उन्हें वो चढ़ाना चाहिए। अगर आपको किसी कारणवश साबुत कुम्हड़ा नहीं मिल पा रहा है तो आप कुम्हड़े का फूल या कुम्हड़े के फल से बनी हुई पेठे भी माँ को भोग लगा सकते हैं। इसके अलावा maa Kushmanda को मालपुए का भोग लगा सकते हैं। मालपुए का भोग लगाने से maa Kushmanda व्यक्ति की सभी इच्छाओं को पूर्ण करती है। आपकी इच्छाएं खत्म हो जाएंगी, लेकिन maa Kushmanda देते देते कभी नहीं थकती। इसके साथ साथ maa Kushmanda को दही और हलवे का भी भोग लगता है। maa Kushmanda प्रसन्न होने पर अपने पुत्र के चारों तरफ एक सुरक्षा घेरा बनाती है, एक सुरक्षा कवच बनाती है, एक ऐसी कवच जो व्यक्ति को हर प्रकार के कष्टों से, हर प्रकार के रोगों से मुक्त रखती है, बचा कर रखती है। आइए जानते हैं maa Kushmanda को कौन सा रंग प्रिय है जो हमें पहनना चाहिए। तो नवरात्रि के चौथे दिन maa Kushmanda की पूजा में आप पीले रंग, नारंगी रंग को धारण कर सकते हैं। पीला और नारंगी रंग मां को अति प्रिय है। दोनों ही रंग ऊर्जा के द्योतक है, जो ऊर्जा विकसित करने की ओर, ऊर्जा को बाहर भेजने की एक कला है। तो maa Kushmanda की पूजा में इन रंगों को आप धारण कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि maa Kushmanda के जीवन से क्या सीखे हम। maa Kushmanda इस सृष्टि की रचयिता है, तो उनसे हम रचना करने की काबिलियत को सीख सकते हैं। maa Kushmanda ने उस समय इस सृष्टि की रचना की जिस समय चारों तरफ अंधेरा था, तो एक उम्मीद भी है। maa Kushmanda के जीवन से समय से तेज चलना, वैसी स्थिति जहां कोई उम्मीद नहीं हो वहां भी उम्मीद धारण करते हुए अपना 100% ऑनेस्ट एफर्ट करना, ईमानदारी से अपनी मेहनत जारी रखना ही maa Kushmanda से हमें सीख मिलती है कि अगर व्यक्ति अपनी पूरी ताकत से, अपनी पूरी ईमानदारी से कहीं भी प्रयास करे तो वो एक नई रचना कर सकता है। maa Kushmanda के जीवन हमें एक रचनात्मक शक्ति का द्योतक है। ये इंसान को हर परिस्थिति में सही फैसले लेने के लिए प्रेरित करती है। ये एक ऐसे प्रकाश पुंज की तरफ है जो व्यक्ति को सही रास्ता दिखाती है। तो maa Kushmanda के जीवन से हर बुरे से बुरे वक्त में भी उम्मीद धारण किए रखना और शांत चित्त से ईमानदारी से अपना मेहनत किए रखना, यही हमें सीख मिलती है। maa Kushmanda आप सबके जीवन में अपना आशीर्वाद बनाए रखे। बहुत बहुत धन्यवाद।